नवजोज सिंग सिद्धू अपनी रैलियों में जनता से तालिया बजवाई और आज जब सिद्धू पर मुसीबत का पहार तूटा है पार्टी जो उनके खिलाफ बगावत पर उतराई है उस बगावत में सिद्धू का साथ भी खुले तोर पर देने के लिए कोई तयार नही है नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News में हूँ आपके साथ मेखा पंजाब सरकार के कैबिनिक मंत्री नवजोज सिंग सिद्धू का मंत्राले यहां पर मुख्य मंत्री कैप्टन अमरंदर सिंग ने बवल बदल दिया है इस पैसले से सिद्धू पूरी तरह नाखुश है और सिद्धू की नाराज की साफ तोर पर दिखाई पड़ी हाथ में खत लेकर सिद्धू पहुंचे हैं कॉंग्रेस अध्यक्ष राहु गांधी और कॉंग्रेस महासचिफ प्रियंका गांधी वाद्वरा से मिलने इन सब के बीच नवजोज सिंग सिद्धू चारों तरफ से घ जनता को दिखाते हुए सिद्धू के दावों को खोकला बता रहे हैं कॉंग्रेस के खेमे की ये कल है फिलहाल हर जगा चर्चा का विशे बनी है सिद्धू जिनके इस तीपे की मांग हो रही है सिद्धू जो राजनीती से सन्यास ले लेंगे इस तरह की तमाम खबरे आ रह था आज वो हात सिद्धू के खिलाब सवाल उठा रहा है आज वो हात नवजोज सिंग सिद्धू से कई तरह के सवाल कर रहा है आज वही हात नवजोज सिद्धू के खिलाब जाकर उनके इस तीफे की मांग कर रहे हैं और इस तीफे की मांग के बीच नवजोज सिद्धू का छलका है दर्द अमरिंदर सिंग को लेकर सिद्दू ने कहा है कि मैंने उनका स्तम्मान किया है कॉंगरिस अध्यक्ष राहूल गांधी को लेकर सिद्दू कहते हैं कि वो मेरे बड़े भाई की तरह है कैसे कल तक जिन अपनों के साथ सिद्दू BJP पर वार है डालिये नजार इस खास रिपोर्ट पर नवजोज सिंग सिद्धू दिल्ली पहुंचे हैं देश की राजधानी दिल्ली और यहां आकर नवजोज सिंग सिद्धू ने की है बात चीत कॉंग्रेस अध्यक्ष राखुल गांधी के साथ पंचाब में मुख्यमंत्री कैप्ट इस बीच सिद्धू आज यानि सोमवार को राखुल गांधी कॉंग्रेस अध्यक्ष राखुल गांधी और कॉंग्रेस महासरचिफ प्रियंका गांधी पात्रा से मिले इस दौरान एहमद पतेल भी मौजूद रहे सिद्धू ने इस मुनकात के दोरान रागुल गांधी को चिथी सौपी हाला कि ये खुलासा उन्होंने नहीं किया है कि चिथी में क्या लिखा है लेकिन जिस तरीके की अटकले लगाई जा रही है उन सबके आधार पर इस चिठी में सिद्धू ने ये लिखा है कि अगर पार्टी उनकी बात नहीं मानती अगर पार्टी यहाँ पर उन्हें किसी तरीके की कोई भी ज्यादा परिशानी देती है तो नबजोज सिंग सिद्धू पार्टी से अलग हो जाएंगे बता दे आपको सिद्धू अपने इस्तीफे को लेकर और राजनीती के अखाड़े से सन्यास को लेकर लगतार सुर्खियों में बने हुए हैं सिद्धू को लेकर कहा जा रहा है कि अब वो जल्द से जल्द अगर कॉंग्रेस पार्टी ने उनका पद पंजाब की क्याबिनिट में उन्हें वापस नहीं किया तो सिद्धू यहाँ पर या तो पार्टी ही छोड़ देंगे और उसके बाद राजनीती से सन्यास भी ले ले लेंगे लगतार सुर्खियों में बने हुए नवजोज सिंग सिद्धू को लेकर ये भी कहा जा रहा है कि अब ये सिद्धू काफी ज्यादा आहत हो चुकी है हाला कि आपको बता दे इस तीफे को लेकर चर्चा में जो सिद्धू है वो रागुल गांधी को लेकर कहते हैं कि मैंने हमेशा रागुल को बड़े भाई की तरहा सम्मान दिया है और पंच्राब के मुख्य मंतरी कैप्टन अमरंदर सिंग को लेकर सिद्धू कहते हैं मुझे हलके में नहीं लिया जा सकता मेरे विभाग पर सार्वजनिक रूप से निश्राना साधा जा रहा है मैं हमेशा उनकी बात सुनता हूँ लेकिन इससे मुझे दुख होता है आफ्टर आल सामूहिक जिमेदारी कहां गई बता दे आपको लोगसभा चुनाब में कॉंग्रेस ने पंजाब की 13 सीटों में से 8 सीटों पर जीत हासिल की और इन सब के बीच में नवजोज सिंग सिद्धू जो है पूरे देश में कॉंग्रेस की जो शर्मनाखार हुई है इसे लेकर अमरिंदर सिंग के निशाने पर है सिद्धू राहूल गांधी को लेकर काफी ज्यादा भावुक हुए सिद्धू ने कहा कि राहूल गांधी उनके बड़े भाई जैसे हैं वो कैप्टन अमरिंदर की भी काफी ज्यादा इज़्ज़त करते हैं लेकिन जिस तरीके की बगावत कॉंग्रेसी खेमे में सिद्धू के लिए हो रही है उस बगावत से आहत सिद्धू बहुत जल्द कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं इसके आसार पूर्ण रूप से यहां पर दिखाई पड़ रही हैं